नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का offline form official YouTube channel के एक नए वीडियो में। आज की वीडियो में बात करेंगे आप सभी को Indian air force group C का offline form कैसे भरना होगा, कंप्लीट यहाँ पर जानकारी देने वाला हूँ। मैं ऑलरेडी इस फॉर्म को फिल कर चुका हूँ, तो आपको यहाँ पर कंप्लीट जानकारी दूंगा कि आपको कैसे यहाँ पर फॉर्म को फिलअप करना है। तो आपको वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखते रहना होगा। चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबाना बिल्कुल भी ना भूलना, क्योंकि आगे भी आप सभी को यहाँ पर इसी प्रकार की हेल्पफुल वीडियो मिलती रहेंगी। आप इसका जो application form का फॉर्मेट है हमारे टेलीग्राम ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप से डाउनलोड कर पाएंगे। दोनों का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। देखिए, सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर एक पासपोर्ट साइज फोटो लगा देना होगा। इस पासपोर्ट साइज फोटो पर आपको अपने सिग्नेचर कर देने, आधे सिग्नेचर आपके फोटोग्राफ पर और आधे सिग्नेचर आपके फोटोग्राफ के बाहर होने चाहिए। इसके बाद आपको यहाँ पर आप जिस डेट को फॉर्म को अप्लाई करो उस डेट को आपको यहाँ पर लिखना चाहो तो लिख सकते हो, वरना डेट कोई कंपलसरी नहीं है, आपको बस अपने यहाँ पर आपको अपना नेम लिख देना होगा। इसके बाद आपको अपने यहाँ पर जिस पोस्ट के लिए आप फॉर्म को अप्लाई करें उस पोस्ट का नेम लिखना है। इसके बाद आपको यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपकी यूनिट पूछी है। यूनिट में आपको देखिए, यूनिट आपकी यहाँ पर जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हो, जिस स्थान के लिए अप्लाई कर रहे हो, यूनिट आपकी अलग अलग होने वाली है। तो आपको क्या करना है, कमेंट आपको कमेंट कर देना है जाके कि भाई हम उस स्थान के लिए फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं, तो मैं आपको कमेंट में ही रिप्लाई दे दूंगा कि आपको यहाँ पर यूनिट में क्या डालना है। देखिए, इसके बाद सबसे पहले आपको क्या करना है, आप जिस पोस्ट के लिए यहाँ पर फॉर्म को अप्लाई कर रहे हो उस पोस्ट का नेम जो आपने यहाँ पर डाला उसी पोस्ट का नेम आपको यहाँ पर दोबारा डाल देना होगा। इसके बाद आपको अपने यहाँ पर नेम लिखना है, जो आपको यहाँ पर जानकारी देनी है आपको कैपिटल लेटर में देनी होगी। इसके बाद आपको अपने यहाँ पर फादर नेम मेंशन करना है। इसके बाद आपके यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ क्या है, दिन में, मंथ में और ईयर में आपको मेंशन कर देनी होगी। इसके बाद आपको अपने यहाँ पर एज को कैलकुलेट कर लेना होगा। जो आप फॉर्म अप्लाई कर रहे हो उस फॉर्म को अप्लाई करने की लास्ट डेट क्या होने वाली है उस दिन से आपको अपनी एज को यहाँ पर कैलकुलेट कर लेना होगा और कितने दिन, कितने मंथ और आप यहाँ पर कितने ईयर के हो रहे हो उसके बारे में आपको यहाँ पर जानकारी फिल कर देनी होगी। इसके बाद आपको अपने यहाँ पर करस्पॉन्डेंस एड्रेस आपको यहाँ पर फिल करना है। सबसे पहले आपको हाउस नंबर यहाँ पर लिख देना होगा, उसके बाद कॉमा लगा के स्ट्रीट का नेम लिख देना है। इसके बाद आपको अपने यहाँ पर विलेज लिख देना होगा। यदि आपको नहीं पता तो डायरेक्ट अपना आप यहाँ पर विलेज का नेम भी लिख सकते हो। इसके बाद आपको यहाँ पर पोस्ट ऑफिस लिखना है, आपको यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट लिख देना है। इसके बाद आपका यहाँ पर स्टेट क्या है, इसके बाद आपको यहाँ पर पिन कोड क्या रहने वाला है उसके बारे में आपको यहाँ पर जानकारी दे देनी होगी। इसके बाद आपको यहाँ पर सात नंबर कॉलम को फिलअप करना है। सबसे पहले आपको अपने यहाँ पर परमानेंट एड्रेस आपको यहाँ पर देना होगा, जो आपका आधार कार्ड में एड्रेस है। तो सबसे पहले आप जैसे आपने यहाँ पर फिल किया सेम आपको इसी प्रकार आपको यहाँ पर भी फिल कर देना होगा। सबसे पहले आपको अपने यहाँ पर विलेज का नेम, आपका पोस्ट ऑफिस क्या है, डिस्ट्रिक्ट क्या है, स्टेट का आपका यहाँ पर पिन कोड क्या है उसके बारे में जानकारी दे देनी होगी। इसके बाद आठ नंबर कॉलम में आप यहाँ पर जो फॉर्म अप्लाई कर रहे हो, general, OBC, SC, ST किस कैटेगरी से अप्लाई कर रहे हो आपको यहाँ पर कैटेगरी का नेम लिख देना होगा।
इसके बाद एजुकेशन क्वालिफिकेशन में यदि आप टेंथ पास अप्लाई करें तो आपको यहाँ पर टेंथ पास लिख देना है। ट्वेल्थ पास अप्लाई करो तो आपको यहाँ पर ट्वेल्थ पास लिख देना होगा। इसके बाद दस नंबर कॉलम में यदि आपके पास एक्सपीरियंस है, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है तो आपको यहाँ पर यस कर देना। आपको याद रखना है जिस ट्रेड से आप यहाँ पर अप्लाई कर रहे हो उसी ट्रेड से रिलेटेड आपके पास एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट होना चाहिए, वरना आपको यहाँ पर नो कर देना होगा। इसके बाद दोबारा से आपको अपने यहाँ पर कैटेगरी लिख देनी होगी, general, OBC, SC, ST, जिस भी कैटेगरी से अप्लाई करें उस कैटेगरी को आपको यहाँ पर दोबारा मेंशन कर देना होगा। इसके अलावा बारह नंबर कॉलम में यदि आपके पास कोई यहाँ पर टेक्निकल ट्रेनिंग का आपके पास सर्टिफिकेट है, एक्सपीरियंस का सर्टिफिकेट है तो आपको यस कर देना, वरना आपको यहाँ पर नो कर देना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पर डोमिसाइल है, आपको अपने यहाँ पर स्टेट का नेम लिख देना होगा। जिस स्टेट की आपके आपके पास निवास प्रमाण पत्र है उस स्टेट का आपको यहाँ पर नेम लिखना होगा। इसके बाद यदि आपने एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज में आपने रजिस्ट्रेशन करवाया हुआ है तो आपको यस कर देना, वरना आपको यहाँ पर नो कर देना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पर पंद्रह नंबर कॉलम में आपको यहाँ पर कुछ नहीं आपको यहाँ पर फिलअप करना है। यहाँ पर आपको बताया गया है कि आपने यहाँ पर कोई गलत जानकारी फिल की है तो आपका जो फॉर्म है वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा। इसके बाद आप यहाँ पर जिस डेट को फॉर्म को अप्लाई करें उस डेट को आपको यहाँ पर लिख देना होगा। इसके बाद आपको अपने यहाँ पर सिग्नेचर कर देने होंगे। आपको यहाँ पर इस प्रकार जो फर्स्ट पृष्ठ है कंप्लीट फिल हो जाएगा। इसके बाद जानेंगे कि आपको यहाँ पर सेकंड पृष्ठ को कैसे फिलअप करना होगा। देखिए सेकंड पृष्ठ पर भी सबसे पहले एक पासपोर्ट साइज फोटो लगाना है, जैसे आपने यहाँ पर फर्स्ट पृष्ठ पर लगाया हुआ है। उसके बाद उस पर अपने सिग्नेचर कर देने होंगे। इसके बाद आपने जिस पोस्ट के लिए फॉर्म को अप्लाई किया उस पोस्ट का नेम, आपको अपना नेम, आपको यहाँ पर फादर नेम, इसके बाद आपको अपने यहाँ पर एड्रेस मेंशन कर देना होगा। जैसे आपने फर्स्ट पृष्ठ पर मेंशन किया था उसी प्रकार आपको पोस्ट ऑफिस, डिस्ट्रिक्ट, स्टेट, आपको पिन कोड, उसी प्रकार आपको अपने यहाँ पर एड्रेस मेंशन कर देना होगा। बस आपको इसी प्रकार अपना जो फॉर्म है यहाँ पर आपका कंप्लीट फिल हो जाता है। इसके बाद जानेंगे कि आपको एनवेलप को कैसे फिलअप करना होगा। देखिए आपको दो यहाँ पर एनवेलप परचेज कर लेने, जो आपको अपने पुस्तक भंडार से बुक सेलर से आपको यहाँ पर परचेज कर लेने। ये आपको एक रुपये का एक परचेज कर लेना है, एक दो रुपये वाला आपको यहाँ पर परचेज कर लेना है। सबसे पहले जानेंगे कि आपको यहाँ पर एक रुपये वाले एनवेलप को कैसे फिलअप करना होगा। सबसे पहले आपको यहाँ पर टू लिखना है, उसके बाद कॉमा लगा देना होगा। उसके बाद आपको अपने यहाँ पर नेम लिखना है, सन ऑफ करके फादर नेम आपको यहाँ पर लिख देना होगा। इसके बाद आपका यहाँ पर विलेज क्या है, आपका यहाँ पर पोस्ट ऑफिस क्या है, आपका डिस्ट्रिक्ट क्या है, स्टेट क्या है, आपका यहाँ पर पिन कोड और दो मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर मेंशन कर देने होंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर दस रुपये का डाक टिकट लगा देना है। जो आपको डाक टिकट मिलेगा वो आपके नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस में मिल जाएगा। जब आप application form को सेंड करने जाओ तो आपको वहाँ पर एक दस रुपये का डाक टिकट खरीद लेना है, आपके डाकघर में आपका डाक टिकट मिल जाता है। आपको ये एनवलप खाली ही भेजना होगा, इसमें आपको कुछ नहीं रखना है। इसके बाद जानेंगे कि आपको सेकंड वाले एनवलप को कैसे फिलअप करना होगा। सबसे पहले आपको यहाँ पर लिखना है application for the post of. इसके बाद जिस पोस्ट के लिए यहाँ पर अप्लाई किया है फॉर्म को, जिस पोस्ट का नेम आपने यहाँ पर लिखा हुआ है उस पोस्ट का नेम आपको यहाँ पर लिख देना होगा। इसके बाद आपको देखिए जिस पोस्ट का नेम यहाँ पर लिखा है उसी पोस्ट का नेम यहाँ पर लिखना होगा। इसके बाद कैटेगरी में आपको जिस कैटेगरी से अप्लाई करो, जनरल, ओबीसी, या जनरल का मतलब होता है यूआर, ओबीसी, एससी, एसटी, जिस कैटेगरी से अप्लाई करो उस कैटेगरी का आपको यहाँ पर नेम लिखना है। इसके बाद आपको यहाँ पर लिखने के बाद आपको यहाँ पर फ्रॉम लिखना है, उसके बाद एक कॉमा लगा देना होगा, उसके बाद आपको नेम क्या है, सन ऑफ करके फादर नेम, आपको इसके बाद विलेज क्या है, पोस्ट ऑफिस क्या है, डिस्ट्रिक्ट क्या है, आपका स्टेट क्या है, पिन कोड क्या है, आपको यहाँ पर मेंशन कर देना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पर टू में एड्रेस लिखना है, जहाँ पर आप अपना application form सेंड कर रहे हो वहाँ पर आपको एड्रेस आपको यहाँ पर मिल जाएगा उस ऑफिशियल नोटिफिकेशन में, जहाँ से भी आपने इसका एडवर्टाइजमेंट नंबर देखा है, जहाँ से आपने रिक्रूटमेंट चेक की है, वहाँ पर आपको बताया गया होगा कि कहाँ पर आपको application form को सेंड करना है। या आपको कमेंट करके बता देना है जहाँ के लिए आप application form को सेंड कर रहे हो। मैं आपको वहाँ पर आपका जो सेंडिंग एड्रेस और आपको यहाँ पर यूनिट आपको बता दूंगा कमेंट में ही, तो आपको कमेंट कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर जो एनवेलप है और आपका यहाँ पर जो आपका application form यहाँ पर कंप्लीट फिल हो चुका है। इसके बाद जान लेते हैं कि आपको यहाँ पर कौन-कौन से डॉक्यूमेंट की आपको यहाँ पर फोटोकॉपी रखनी होगी। देखिए आपको यहाँ पर दसवीं की मार्कशीट की फोटोकॉपी रखनी है, आपको यहाँ पर बारहवीं की मार्कशीट की फोटोकॉपी रखनी होगी। इनको आपको ओरिजिनल सर्टिफिकेट नहीं रखना है, आपको यहाँ पर फोटोकॉपी करवा लेनी है और उनको ही रखना होगा। इसके अलावा आपको यहाँ पर जाति प्रमाण पत्र की फोटोकॉपी रखनी है। देखिए यदि आप जनरल कैंडिडेट हो तो आपको नहीं रखनी है, यदि आप अदर कैंडिडेट हो तो आपको यहाँ पर रख देनी होगी। इसके अलावा आपको यहाँ पर निवास प्रमाण पत्र यानी डोमिसाइल जो होता है ये आपका कंपलसरी नहीं है, यदि आप रखना चाहो तो रख सकते हो, वरना कोई यहाँ पर कंपलसरी नहीं होने वाला है। इसके अलावा आपको यहाँ पर दो पासपोर्ट साइज फोटो आपने एक application form पर यहाँ पर चिपका दिए हैं। इसके अलावा आपको दो पासपोर्ट साइज फोटो आपको यहाँ पर अलग से रखने होंगे, आपको वो बड़े वाले यहाँ पर जो एनवेलप है उसमें आपको डाल देने हैं। इसके अलावा आपको यहाँ पर एक एनवेलप रखना है जिस पर आपका दस रुपये का यहाँ पर डाक टिकट लगा होना चाहिए। इस एनवेलप के बारे में बात कर रहा हूँ कि आपको यहाँ पर दस रुपये का डाक टिकट लगा देना आपको छोटे वाले एनवेलप पर। बस आपको इन्हीं डॉक्यूमेंट को यहाँ पर रखना है। मैं आपको निवास प्रमाण पत्र के बारे में ऑलरेडी यहाँ पर बता चुका हूँ। इसके अलावा आपका जो आधार कार्ड है, आपको यहाँ पर आधार कार्ड की एक फ़ोटोकॉपी करवा लेनी है। सभी डॉक्यूमेंट की फ़ोटोकॉपी करवा लेने के बाद आपको सभी डॉक्यूमेंट के नीचे जिन डॉक्यूमेंट को मैंने अभी आपको बताया है उन डॉक्यूमेंट के नीचे आपको अपने यहाँ पर सिग्नेचर कर देने होंगे। याद रखना सभी पर आपको सिग्नेचर यहाँ पर कर देने हैं। इसके बाद आपको क्या करना है, जो मैंने आपको यहाँ पर दो देखिए आपको सभी डॉक्यूमेंट की फ़ोटोकॉपी और यहाँ पर इस छोटे वाले एनवेलप को और यहाँ पर आपको दो पासपोर्ट साइज फोटो आपको यहाँ पर रख देने होंगे। दोनों पासपोर्ट साइज फोटो के पीछे अपना नेम और अपना फादर का नेम आप लिख देना, वरना कोई कंपलसरी नहीं है। लिख सक लिखना चाहो तो लिख देना। यहाँ पर दस रुपये का डाक टिकट आपको लगा देना होगा। इसके बाद सभी डॉक्यूमेंट को आपको यहाँ पर स्क्रॉल कर लेना है। स्क्रॉल करने के बाद आपका जो यहाँ पर बड़ा वाला जो एनवेलप है उसमें आपको रख देना होगा। रखने के बाद आपको अपने जो भी आपका नज़दीकी डाकघर है आपको उसमें जाना है। कोई भी आपका डाकघर हो, कहीं से भी आप application form को सेंड कर सकते हो। आपको यहाँ पर दो पासपोर्ट साइज फोटो यहाँ पर आपको बड़े वाले एनवेलप में यदि नहीं डाले तो आपको डाल देने होंगे। आपको छोटे वाले एनवेलप को आपको खाली ही भेजना होगा। इसके बाद आपको अपने नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस में चले जाना है और जाने के बाद वहाँ पर आपको जो application form में आपको जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन में बताया गया है वैसे आपके जितने भी एयरफोर्स के आपके फॉर्म होते हैं वो ऑर्डिनरी पोस्ट यानी साधारण डाक के द्वारा सेंड किए जाते हैं। यदि आपको भी साधारण डाक के द्वारा सेंड करना है तो आपको यहाँ पर दस रुपये का डाक टिकट लगा देना होगा। एक छोटे वाले एनवेलप पर भी आपको दस रुपये का डाक टिकट लगा देना है, यहाँ पर दस रुपये का डाक टिकट लगा देना है।
और अपने नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस में जाके आपको इसको सेंड कर देना होगा, यानी आपको वहाँ पर बॉक्स में डाल देना होगा। यदि आप ऑर्डिनरी पोस्ट के द्वारा सेंड करना चाहते हो तो आपके यहाँ पर लगभग तीस रुपये आपके यहाँ पर लगवा लगने वाले हैं। आप यहाँ पर ऑर्डिनरी पोस्ट से भी आप सेंड कर सकते हो। यदि आप स्पीड पोस्ट से सेंड करना चाहते हो तो आपके समथिंग यहाँ पर पचास रुपये आपके लगने वाले हैं। जितनी जल्दी आप फॉर्म को सेंड करना चाहते हो तो आप उतनी जल्दी यहाँ पर कर सकते हो। आपके स्पीड पोस्ट से फॉर्म को पहुँचने में दो से तीन दिन लगेंगे, रजिस्टर्ड पोस्ट से चार से पाँच दिन लगेंगे। यदि आप ऑर्डिनरी पोस्ट से सेंड करना चाहते हो तो दस से पंद्रह दिन का टाइम लग सकता है। जिस प्रकार आपके पास अभी फॉर्म की लास्ट डेट में कितना टाइम बचा हो उस टाइम के हिसाब से आप यहाँ पर अपना application form सेंड कर सकते हो। I hope आप समझ चुके होंगे न, अभी आपका कोई डाउट नहीं रहा होगा। दी गई जानकारी पसंद आई तो है तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और आगे भी किसी offline FORM के रिगार्डिंग नोटिफिकेशन पाने के लिए offline FORM यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलना। तो मिलता हूँ किसी अन्य वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।